जी अस्सलाम वालेकुम। कैप फोर आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। लेक्चर 21। आज के लेक्चर में पहले हम होम असाइनमेंट को डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद आपके फ्रेश लेक्चर की तरफ जाएंगे। होम असाइनमेंट कितने स्टूडेंट्स ने अटैम्प्ट की है, ज़रा हाथ उठाइए। होम असाइनमेंट कितने स्टूडेंट्स ने अटैम्प्ट की है? चलें ठीक है, अच्छी तादाद है जी। Question 6, Part A. Azam having advanced money to his son Babar during his minority, upon Babar's coming of age obtains by misuse of parental influence a bond from Babar for a greater amount than the sum due in respect of advances. उसने एक ही सेंटेंस में इसका स्ट्रक्चर थोड़ा कम्प्लेक्स करके सारा केस निपटा दिया है। हम इसको थोड़ा समझते हैं कहना क्या चाह रहा है। आजम हैविंग एडवांस मनी, पैसे एडवांस दिए यानी लोन दिया, एडवांस मनी मींस लोन दिया आजम ने टू his सन। क्या बाप अपने बेटे को लोन दे सकता है? क्या बेटा बाप को लोन वापस करने का पाबंद है लीगली? बिल्कुल है। अच्छा, ये लोन दिया गया ड्यूरिंग his minority, जब बाबर माइनर था। अच्छा, कंसिडरेशन मिनॉरिटी में दी जा सकती है, यानी अगर कोई माइनर है उसे कंसिडरेशन पे की जा सकती है जब वो माइनर है, लेकिन उसके साथ एग्रीमेंट नहीं किया जा सकता। यहाँ पे देखिए उसने यही काम किया, कंसिडरेशन मिनॉरिटी में पे कर दी, लेकिन एग्रीमेंट एज ऑफ मिनॉरिटी में नहीं किया, क्योंकि बाप को पता था कि अगर एज ऑफ मिनॉरिटी में एग्रीमेंट किया वो वाइड अगेंस्ट माइनर होगा, मैं उसको इन्फोर्स नहीं करवा सकूंगा। और इवन बाद में अगर वो माइनर मेजर भी हो जाता है, उसके मेजर होने के बाद भी जो मिनॉरिटी वाला कॉन्ट्रैक्ट है उसे इन्फोर्स नहीं करवाया जा सकता। इवन उस मिनॉरिटी वाले कॉन्ट्रैक्ट को रेटिफाई भी नहीं करवाया जा सकता, उसकी अप्रूवल भी नहीं ली जा सकती। इसीलिए इन सारी बातों को सामने रखते हुए फादर ने एज ऑफ मिनॉरिटी में एग्रीमेंट नहीं किया। फिर कब किया? Upon Babar's coming of age obtains, coming of age मुहावरा है, ठीक है, आपने इंग्लिश में पढ़ा, उसका मतलब यह है कि जब वो अडल्ट हो गया, जब वो मेजर हो गया, उसने by misuse of parental influence, parental influence को मिसयूज करते हुए एक बॉन्ड बाबर के साथ एग्री किया। बॉन्ड किसको कहते हैं?
इसको कहते हैं लोन एग्रीमेंट को। लोन एग्रीमेंट किया for a greater amount than the sum due in respect of advances. जितनी अमाउंट ड्यू थी उससे ज्यादा अमाउंट के लिए। भाई ये एक एसी बंद कर दे, इसका टेम्परेचर 24 कर दीजिएगा।
जीरो सोलह पे चलता है।
इन रिस्पेक्ट ऑफ एडवांसेस, ठीक है, मोर देन। अच्छा ये चीज जहन में रखिएगा, लीगली आप किसी को भी अगर एक लाख रुपया अदा करते हैं लीगली, आप उससे ये एग्रीमेंट तो कर सकते हैं कि जब आप वापस करेंगे इसके साथ कोई सर्टन रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ वापस करेंगे, ये एग्री कर सकते हैं, लॉ इसकी इजाज़त देता है। लेकिन लॉ इसकी इजाज़त नहीं देता कि आपने पैसे एक लाख दिए और आप एग्रीमेंट में ये लिखवाएं कि वो वापस दो लाख करेगा। लॉ कहता है इसकी इजाज़त हम नहीं देंगे। इसमें ये लगता है कि आप उस बंदे के साथ ज्यादती कर रहे हैं, और लॉ कहता है हमने तो डिसीजन करने हैं फेयर। तो ये हमेशा के लिए असूल याद रखिएगा, जब एक पर्सन किसी दूसरे पर्सन को लोन देगा उसमें वो रेट ऑफ इंटरेस्ट वो जितना चाहे ऐड कर सकता है, वो, वो एक अलग बात है, वो, बल्कि वो भी रीजनेबल, रीजनेबल हद तक होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट नहीं, रीजनेबल। जैसे फाइव परसेंट करे, सिक्स करे, टेन करे, ट्वेल्व करे, फिफ्टीन करे, ट्वेंटी तक कर दे, जो रीजनेबल है। इससे ज़्यादा अनरीजनेबल समझे जाते हैं। तो इंटरेस्ट को एग्री किया जा सकता है रीपेमेंट के वक्त, लेकिन ये कहना कि एक लाख दिया है तो दो लाख वापस कर लूंगा, ये हमेशा के लिए याद रखिएगा, ये प्रोविजन, ये एग्रीमेंट वॉइड होगा। यहाँ पे उसने क्या किया, उसने जितनी अमाउंट दी थी उससे ज्यादा अमाउंट का एग्रीमेंट कर लिया। मेरा पहला क्वेश्चन, क्या ये जो उसने कंसीडरेशन पे की है एज ऑफ मिनॉरिटी में, ये वैलिड है? कंसीडरेशन वैलिड है कि नहीं? कंसीडरेशन वैलिड है। कौन सा कंसेप्ट अप्लाई होता है यहाँ पे? Past consideration is valid consideration, शाबाश, कंसीडरेशन वैलिड है। क्या कॉन्ट्रैक्ट अगर ये आगे वाली बात लिख, निकाल दे, सिर्फ इतना लिख दे Babar upon coming of age उसने एग्रीमेंट किया, मिनॉरिटी में कंसीडरेशन पे की, जब वो मेजर हुआ एग्रीमेंट किया, क्या ये एग्रीमेंट नॉर्मल हालात में वैलिड है? बिल्कुल वैलिड है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस क्वेश्चन में सबसे अहम लफ्ज पावर वर्ड कौन सा है जिसके ऊपर पूरा क्वेश्चन खड़ा है, जो, जो सब मिस यूज का वर्ड है। मिस यूज का वर्ड हमें यह बता रहा है कि फादर ने अनड्यू इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज किया है। अब ये एग्रीमेंट क्या होगा? Voidable at the option of aggrieved party.
Aggrieved party.
ठीक, क्यों? बिकॉज रेलेवेंट लीगल प्रोविजन कौन सी होगी इसमें? If consent is not free या consent is caused by undue influence, then contract becomes voidable at the option of aggrieved party. Clear ji?
सही क्वेश्चन आपने बता दें। क्वेश्चन एक्सप्लेन कर दें। ये क्वेश्चन एक बार फिर एक्सप्लेन।
क्वेश्चन एक दफा फिर एक्सप्लेन कर दूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेजोरिटी अथॉरिटी, ज्यादातर स्टूडेंट्स अगर कहेंगे मैक्सिमम जी क्या ये क्वेश्चन दोबारा एक्सप्लेन कर दूं, कितने स्टूडेंट्स कहते हैं? वो कहते हैं नहीं, अब बाद में समझ लीजिएगा टी से, ठीक। B Amir a man enfeebled by disease. Enfeebled का मतलब क्या होता है? ये कम, कमजोर, लागर इंसान। अच्छा जी, बड़ा कमजोर इंसान था अमीर, बाय डिजीज और एज, किसी बीमारी की वजह से या उम्र की वजह से अपने। Is induced by Asif influence over him. Asif ने उसके ऊपर इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज किया। अच्छा, ये रिमोट नहीं है सर जी एसी का, हमने बीमार हो जाना। ये जिन भाईजान से अब वो एसी ऑन करते हैं ना, उन्होंने क्या करें कि इसमें ना 16 पे ना रखा करें, 24 पे रख दिया करें, और एक दो एसी बंद करवा दिया करें। हाँ जी, ये 24 ये बंद कर दें, ये, ये वाला सर जी बंद कर दीजिएगा एसी। नहीं आ रहा, आ रहा है भाई, ये वाला भी कम करा, ये भी 24 पे करवा दे मेरे भाई, ये बंद करवा रहे हैं। नहीं, इस, इसको कुछ नहीं करना, चले आगे आते। Is induced by Asif influence over him as he, अच्छा आसिफ ने क्यों इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज किया? एज हिज मेडिकल असिस्टेंट, क्योंकि वो उसका मेडिकल असिस्टेंट था। कोई अगर मेडिकली किसी बंदे को ट्रीट कर रहा हो तो क्या पेशेंट में और उस प्रैक्टिशनर में अनड्यू इन्फ्लुएंस लॉ प्रिज्यूम करता है? बिल्कुल करता है, ठीक है। To agree to pay Asif an unreasonable sum for his professional services, unreasonable sum. अब बताइए क्या इसमें अनड्यू इन्फ्लुएंस है? अनड्यू इन्फ्लुएंस इसमें है। आपको किस लफ्ज से पता चला? अनरीजनेबल से भी, और ऊपर उसने इन्फ्लुएंस का वर्ड भी यूज किया है, इन्फ्लुएंस और अनरीजनेबल, इन अल्फाज से हमें पता चला। अच्छा बताइए इसमें लॉ, जब ये बूढ़ा आदमी, लागर आदमी, अमीर, ये कोर्ट में जाके कहेगा कि जो मैंने एग्रीमेंट किया है ना अनरीजनेबली हाई प्राइस पे करने का, इसको कैंसिल किया जाए, सिर्फ रीजनेबल प्राइस पे की जाए, कोर्ट इससे सबूत मांगेगा कि नहीं? नहीं, क्यों नहीं मांगेगा? इसमें अनड्यू इन्फ्लुएंस प्रिज्यूम किया जाएगा। हाँ, अगर आसिफ अनरीजनेबल जो भी सम एग्री हुई अमाउंट उसे रिसीव करना चाहता है, उसको साबित करना पड़ेगा क्या कि अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं था। अच्छा अगर ऊपर वाली एग्जांपल की बात करें, इसमें क्या लॉ अनड्यू इन्फ्लुएंस एज्यूम करेगा? बिल्कुल। और अगर बाप इस एग्रीमेंट को इन्फोर्स करवाना चाहता है तो उसको प्रूव करना पड़ेगा। क्या प्रूव करना पड़ेगा? कि अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं था। शाबाश। Next question 7. Kaisar, a teacher, sold an agriculture property to his student Maqbool. Later, Maqbool filed a suit to cancel the transaction.
क्या इसमें अनड्यू इन्फ्लुएंस प्रिज्यूम किया जाएगा? बिल्कुल, टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप मैंने कहा था, जैसे बाप और बेटे में इन्फ्लुएंस किया जाता है, अ, अज्यूम किया जाता है, वैसे यहाँ किया जाएगा। Kaiser showed that he had provided complete facts relating to property to Maqbool. अब कैसर ने क्या शो करवाया, कैसर क्या प्रूव कर रहा है? पहली चीज कैसर ने क्या प्रूव की कि कंप्लीट इंफॉर्मेशन थी, प्राइस वाज मार्केट बेस्ड, उसने कहा प्राइस भी मार्केट वैल्यू थी। नॉर्मली जैसे जब भी लॉ में होता है ना, जब भी कोई जुर्म करता है तो देखा जाता है कि इसका फायदा सबसे ज्यादा किसको है। मोटिव के बगैर तो कोई जुर्म नहीं करता ना। तो उसी तरह अनड्यू इन्फ्लुएंस के पीछे भी ऑब्जेक्टिव अनफेयर एडवांटेज हासिल करना। वो कह रहा है भाईजान प्राइस मार्केट वैल्यू थी तो मैं अनड्यू इन्फ्लुएंस क्यों करता। तीसरी चीज कह रहा है उसने यह भी साबित कर दिया मजीद, Maqbool had obtained advice from property dealers of his choice before finalizing the contract. उसने कुछ प्रॉपर्टी डीलर से एडवाइस मिली थी। अब बताइए क्या साबित हो रहा है इन सारी बातों से? अनड्यू इन्फ्लुएंस था कि नहीं था? इस रिलेशनशिप में लॉ ने ये एग्जांपल हमारे लिए इसलिए थोड़ी डिफरेंट है कि इस रिलेशनशिप में भी लॉ प्रिज्यूम करता है अनड्यू इन्फ्लुएंस था, लेकिन इसमें जो दूसरी पार्टी थी डोमिनेटिंग पोजीशन पे, उसने साबित कर दिया। क्या साबित कर दिया? अनड्यू इन्फ्लुएंस इन तीन चीजों से कि सारी इंफॉर्मेशन भी प्रोवाइड की गई थी, प्राइस भी फेयर थी और उसने कंसल्ट भी किया मार्केट से। तो क्या अब इस कॉन्ट्रैक्ट में अनड्यू इन्फ्लुएंस है? हाँ, इसका मतलब है जिन रिलेशंस में लॉ प्रिज्यूम करता है ना अनड्यू इन्फ्लुएंस, दूसरी पार्टी के पास अगर सबूत हैं तो वो ये साबित कर सकती है कि अनड्यू इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज नहीं हुआ। क्लियर जी? आगे चले। क्वेश्चन 8, रिक्वायरमेंट में क्या कह रहा है? Briefly discuss whether following agreements are caused by undue influence. हमने सिर्फ यही बताना है क्या अनड्यू इन्फ्लुएंस है या नहीं है, बाकी एग्रीमेंट का इफेक्ट वाइडेबल वगैरह ये उसकी रिक्वायरमेंट का हिस्सा नहीं है, लेकिन अगर हम क्लास में डिस्कस कर लें तो बेहतर है, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। रिक्वायरमेंट को पढ़िए, देखिए उसने क्या पूछा है सिर्फ, क्या मुझे इतना बताओ कि अनड्यू इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज हुआ है कि नहीं इन एग्जांपल्स में। सबसे पहले पहली एग्जांपल अनड्यू इन्फ्लुएंस की कह रहा है briefly discuss whether following agreements are caused by Asif an agent agree to sell stock of Sajid the principal at the rate of 2% commission.
ठीक है, एजेंट था, उसने क्या एग्री किया कि वो 2% रेट ऑफ कमीशन पे स्टॉक सेल करेगा। Later, Asif demanded 5% commission being the market rate and on account that his consent was obtained by undue influence. बाद में उसने कहा भाई मेरे को तो 5% चाहिए, मार्केट में 5% चला, मेरे को 5% चाहिए। एग्री कितना किया? 2%। अब कितना मांग रहा है? क्या मिलेगा उसे 5%? 5% क्यों नहीं मिलेगा? क्या अनड्यू इन्फ्लुएंस यहाँ पे एक्सरसाइज हुआ?
हुआ है।
जी
अनड्यू इन्फ्लुएंस प्रेज़्यूम नहीं किया जाएगा।
हाँ, इस सिचुएशन में अनड्यू इन्फ्लुएंस प्रिज्यूम नहीं किया जाएगा। अगर अनड्यू इन्फ्लुएंस हुआ है तो एजेंट को किसको साबित करना पड़ेगा? आसिफ, एजेंट को, क्योंकि एजेंट और प्रिंसिपल के रिलेशनशिप में अनड्यू इन्फ्लुएंस प्रिज्यूम नहीं किया जाता। हम ये लिखेंगे एजेंट यानी Asif will have to prove that undue influence was exercised at time of contract. Proof कर दे तो ठीक है, नहीं प्रूफ करेगा तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। क्लियर जी? Next part B, Adil applies to a banker for a loan at a time when there is stringency in the money market. Stringency क्या होती है? ये मुश्किल सा लफ्ज आ गया, इसका क्या मतलब है? इसका क्या मतलब है स्ट्रिंजेंसी?
तनाव।
स्ट्रिंजेंसी का मतलब क्या है?
तनाव।
असाइनमेंट नहीं की? क्यों नहीं की असाइनमेंट? स्ट्रिंजेंसी का मतलब क्या है? असाइनमेंट नहीं की तो असाइनमेंट कैसे, कंसेप्ट मतलब भी समझ नहीं आया तो असाइनमेंट कैसे हो गई? असाइनमेंट दिखाया किधर है? शाबाश, असाइनमेंट दिखाया अपनी, नहीं की होगी असाइनमेंट,
ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट नहीं किया।
ये वाला पॉइंट नहीं तो आपने गूगल पे इसका मतलब देखा? गूगल पे मेरे भाई ने मतलब देखा? स्ट्रिंजेंसी का मतलब क्या है भैया? स्ट्रिंजेंट का मतलब क्या है? घर आपने ये क्वेश्चन पढ़ा? नहीं पढ़ा। पढ़ा होता तो घर में लफ्ज सामने आ चुका होता, घर में गूगल से इसका मतलब देख चुके होते। स्ट्रिंजेंट का मतलब क्या है भाई? शॉर्टेज, शाबाश, ठीक है। जब मार्केट में पैसे की शॉर्टेज थी तब अदील ने बैंकर को अप्लाई किया। Banker decline to make the loan except an unusually high rate of interest. Bank ने कहा भाई हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा, क्योंकि आजकल मार्केट में ये चीज अवेलेबल ही नहीं, आपको पता है जो चीज अवेलेबल नहीं उसकी प्राइस बढ़ जाती है। उसने कहा जी हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको लोन मिलेगा वरना नहीं। Adeel accepts the loan on these terms. Adeel ने लोन एक्सेप्ट कर लिया। बताइए अनड्यू इन्फ्लुएंस है कि नहीं? हाँ, क्यों नहीं है? रीजन बताइए, रीजन। क्योंकि डेटर और क्रेडिटर में अनड्यू इन्फ्लुएंस प्रिज्यूम नहीं किया जाता। हाँ, इसका ये मतलब ही नहीं कि साबित हो ही नहीं सकता। प्रिज्यूम का ये मतलब नहीं है कि एक बात फाइनल हो गई है। नहीं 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 नहीं। अगर आप प्रूफ, अगर ये अदील अप्रूव कर दे कि अनड्यू इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज हुआ था, तो फिर लॉ इसकी बात मान लेगा। अदील कौन प्रूव, किसको प्रूव करना पड़ेगा? अदील को प्रूव करना पड़ेगा।
सर यहाँ पे कैसे हो सकता है?
कैसे हो सकता है? हाँ यही हम कह रहे हैं ना, नहीं है, क्योंकि डेटर और क्रेडिटर में अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं होता। See, Kanwar a money lender advance money to Sajid an agriculturist in emergency situation and by undue influence,
clearly बता दिया।
clearly बता दिया खुद से, हमें दिमाग लड़ाने की जरूरत ही नहीं है कि अनड्यू इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज हुआ है। अगर सिर्फ इन्फ्लुएंस लिख देता ना फिर भी हम उसे मार्जिन दे देते, उसने तो क्लियरली लिख दिया undue influence. Undue influence I made him to execute a bond of double the amount with high interest rate. Ji agreement किया उसने कि अमाउंट डबल होगी। अच्छा, इसमें हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट में हमें प्रॉब्लम नहीं है, डेटर क्रेडिटर में इन्फ्लुएंस प्रिज्यूम नहीं किया, लेकिन जो डबल अमाउंट है ना, जितना लोन लिया उससे ज्यादा की अमाउंट अब रीपे की जा रही है, डबल, डबल अमाउंट रीपे की जा रही है, इसको लॉ गलत कहता है। तो क्या इसमें अनड्यू इन्फ्लुएंस है? कैसे पता चला है?
क्वेश्चन में खुद ही बता रहा है।
क्वेश्चन में खुद ही बता रहा है, किताब किधर है? हो गए कामयाब हम, शाबाश जी। तो इसमें अनड्यू इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज हुआ है। अच्छा बताइए, अगर इसमें अनड्यू इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज हुआ है, जज क्या करेगा? क्या जज ये सारे का सारा एग्रीमेंट इसे नल एंड वाइड करार दे देगा कि इसकी जो कंडीशंस फेयर नहीं है, लॉ के अगेंस्ट है, उनको खत्म करेगा? जज की पहली कोशिश होती है कि सारे कॉन्ट्रैक्ट की बजाय जो जो टर्म्स अगेंस्ट लॉ है उनको खत्म करे। तो प्रोबेबली ये सोल्यूशन में डिस्कस नहीं हुआ, एक्स्ट्रा बता रहा हूँ। प्रोबेबली इस सिचुएशन में जज क्या करेगा, कहेगा ठीक है पैसे दे दिए, लोन का एग्रीमेंट हो गया, वो पैसे वैलिड, ओरिजिनल अमाउंट पे करनी है आपने। लोन याद है, on such terms and condition, ऐसे जज के पास पावर होती है ना, तो वो चाहे तो पूरे के पूरे कॉन्ट्रैक्ट को खत्म करके के लोन की अमाउंट वापस करो जो लिया है, चाहे तो इसमें थोड़ा सा चेंज करके कॉन्ट्रैक्ट में रेड पेन से लिख देगा क्या कि अब डबल अमाउंट नहीं बल्कि जो अमाउंट दी गई है उतनी ही अमाउंट वापस होगी। ठीक है, चाहे तो उसको लगे कि रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बहुत ज्यादा है, वो रेट ऑफ इंटरेस्ट को भी चेंज करके कम कर सकता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट 75% पर एनम लिखा गया, वो उसको 75 काट के 15% भी कर सकता है। On such terms and condition, समझ आई इसका मतलब क्या है कि कॉन्ट्रैक्ट पूरे का पूरा भी फारग कर सकता है कि भाई ये पूरे का पूरा फारग। और जजेस के पास ये भी अथॉरिटी होती है कि उस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जो जो प्रोविजन उन्हें लगे लॉ के अगेंस्ट है उसको खत्म करें, बाकी वैलिड रहे।
इस एट में कोई problem? 9. Arif told Bano, his wife, that he would divorce her if she does not transfer her personal assets to him. She agreed to transfer her assets to him. Can Bano void the contract? बिल्कुल बानो वॉइड कर सकते हैं। Relevant legal provision free consent वाली आएगी, ठीक है, वो कॉन्ट्रैक्ट को खत्म कर सकते। बर्डन ऑफ प्रूफ किसके ऊपर है? अंडर इन्फ्लुएंस है ना, ब-, हाँ, बानो के ऊपर, ठीक है। क्यों बानो के ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ क्यों है? क्योंकि हस्बैंड एंड वाइफ में अंडर इन्फ्लुएंस प्रिज्यूम नहीं किया जाता। इस क्वेश्चन में कोई problem? Next, respond to the following scenario under the provision of Contract Act 1872. Haroon was married to Ghazala, ये लिखा है, है?
Was engaged to be, engaged to be.
अच्छा, मैरिड नहीं है, एंगेज टू मैरिड है, एंगेज टू बी मैरिड है।
Engaged.
दोनों में फर्क क्या है? निकाह का लीगली फर्क पूछ खुदा का हो, ठीक है यार, जो समझाया भी नहीं वो बता रहे हैं। लीगली फर्क क्या है? अगर लिखा होता ना कि was Haroon was married to Ghazala, फिर इसमें अंडर इन्फ्लुएंस प्रिज्यूम नहीं होता। और अब जो है Haroon was engage to be married to Ghazala, तो फियांसी एंड फियांसी में हमने ये स्टडी किया था, अंडर इन्फ्लुएंस प्रिज्यूम किया जाता है। चलिए इस चीज को ध्यान में रखिएगा, ये एंगेजमेंट की बात की है उसने, मैरिज की बात नहीं की। हाँ जी। Haroon wanted to establish his own business and therefore he entered into contract with Ghazala for providing him all her jewelry and apartment by way of a gift. And in return, he, Haroon agreed to give her a small share in business profit. ठीक है। अच्छा, पहली चीज मुझे ये बताइए, क्या हस्बैंड एंड वाइफ में एग्रीमेंट हो सकता है? फियांसे फियांसे में भी एग्रीमेंट हो सकता है? एग्रीमेंट होने में कोई कबाहत नहीं है। दूसरा पॉइंट मुझे ये बताइए, इसमें वो जो रिसीव कर रहा है ना वो ज्यादा चीजें हैं, ज्वेलरी भी है, अपार्टमेंट भी है, ठीक है, और लेकिन जो इन रिट, अच्छा गिफ्ट का वर्ड उसने ना थोड़ा कंफ्यूज करने के लिए दिया है कि शायद हम इसे एग्रीमेंट विदाउट कंसीडरेशन की तरफ ले जाए, उसमें गिफ्ट वाली कंप्लीट एग्रीमेंट विदाउट कंसीडरेशन की तरफ, हालांकि उस तरफ नहीं जा रहा। क्यों नहीं जा रहा? क्योंकि उसने आगे बता दिया है कि इन रिटर्न भी वो कुछ ना कुछ पे कर रहा है। तो ये हमारा इसे रेगुलर एग्रीमेंट की तरह ट्रीट करेंगे। गिफ्ट का वर्ड उसे यूज ही नहीं करना चाहिए था, उसने गलत किया। उसे अगर वो हमारे सामने होता तो हम उसे बड़े प्यार से हाथ जोड़ के कहते कि सर जी इसमें गिफ्ट का लफ्ज़ शामिल ना कीजिए, आगे क्या तो रहा है कि प्रोवाइड किए चीज़ें। फिर आपने एग्जामिनर कमेंट्स में कहना है कि बच्चे इनकरेक्टली गिफ्ट की तरफ चले गए। वो बात डिस्कस क्यों कर रहे हैं आप, जिसकी जरूरत भी नहीं है, जिसका कोई तुक भी, बहरहाल मर्जी।
तो ये एग्री करते हैं कि ये गिफ्ट का केस नहीं है क्योंकि इन रिटर्न कुछ ना कुछ चीजें वो दे रहा है, लेकिन जो चीजें प्रोवाइड कर रहा है वो एडिक्वेट नहीं, स्मॉल शेयर है। इसमें कोई प्रॉब्लम है? इसमें भी प्रॉब्लम नहीं। क्यों प्रॉब्लम नहीं है? हमने पढ़ा inadequate consideration is valid consideration. फिर ट्विस्ट आया कहां पे? After some time Ghazala filed a suit against Haroon requesting for setting aside the gift deed as it was not made with her free will. Free will. इसमें ज्यादा अहम लफ्ज कौन सा है, गिफ्ट डीड या फ्री विल? तो इसमें जो पावरफुल वर्ड है वो है फ्री विल. इसका मतलब है अब हमने किस तरफ लेके जाना है, इसको कंसेंट की तरफ लेके जाना है। किस तरफ लेके जाना है? कंसेंट की तरफ। क्वेश्चन में क्लियरली उसने बता दिया कि फ्री विल की तरफ जाओ। Discuss whether Ghazala would succeed in her contention. Contention किसे, एक मिनट ठहरे, कंटेंशन किसे कहते हैं? कंटेंशन भैया, प्यारे भाई, कंटेंशन किसे कहते हैं? मुश्किल सा लफ्ज आ गया, मुझे नहीं पता। असाइनमेंट आपने मेरे से पूछना था, शाबाश, और मैंने आपसे पूछना था। <laughs> थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है। एग्रीमेंट तो वाइड हो गया ना, agree on same thing same sense नहीं। मेरा भाई, प्यारे भाई, कंटेंशन
इरादे को इरादे को इरादे को
इरादे को, शाबाश। असाइनमेंट नहीं की मेरे भाई ने, किधर है? तो इसमें ये लफ्ज नहीं आया। तो ये एग्जाम में फिर ये लफ्ज एकदम से सामने आ जाता, उस वक्त लगता है तो कभी पढ़ा ही नहीं है, क्योंकि जब पढ़ा था उस वक्त गौर ही नहीं किया था। कंटेंशन का वर्ड क्यों नहीं देखा? जब भी कोई मुश्किल आपने साइड पे लिखा, आपने किसने पूछा? आपने पूछना था, शाबाश, दिखाइए लास्ट पेज पे ये लिखा है लफ्ज आपने। मैंने कहा हुआ ना आपको, जब भी कोई मुश्किल लफ्ज आपको मिले लास्ट पेज पे लिखना है, लिखना है, बोला कि नहीं बोला?
सर उस पे जगह नहीं है।
शाब, लास्ट पेज, लास्ट पेज किधर? हाजा, ये है लास्ट पेज, ये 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 ये, इस पे लिखना था, इस पे लिखना था आपने, नहीं लिखा, मैं नहीं मतलब बता रहा, मैं नहीं बता रहा, मैं नहीं बताऊंगा, मेरी मर्जी। कंटेंशन का मतलब होता है झगड़ा होना, डिस्प्यूट होना, तनाजा होना, तनाजा। अब, अब आइए इस तनाजे का हल, इस तनाजे का हल। तो इससे कम से कम ये लेसन तो हमें मिलता है कि रिश्तेदारों में बिजनेस नहीं करना चाहिए, ना बिजनेस रहता है ना रिश्ता रहता है। ये सबक तो हमें मिल गया ना। आइए इसको सॉल्व करते हैं। यहां पे उसने कहा फ्री विल. मेरा पहला क्वेश्चन, क्या लॉ एज्यूम करेगा इसमें अनड्यू इन्फ्लुएंस है? रेलिवेंट लीगल प्रोविजन कौन सी आएगी? Free will. Free will. If consent is not free, agreement voidable at the option of aggrieved party. Decision and basis of decision में क्या कहेंगे?
ठीक है, कि इसमें एज्यूम, एज्यूम किया जाएगा कि क्यों, क्यों? क्योंकि relationship between Haroon and Ghazala was of fiancé and fiancée in which law presumes existence of undue influence. ठीक है जी। फिर इसके बाद नीचे आगे बर्डन ऑफ प्रूफ भी लिखना है। जब कभी अनड्यू इन्फ्लुएंस आए, क्वेश्चन आए, आपने बर्डन ऑफ प्रूफ लिखना है। ठीक है, बर्डन ऑफ प्रूफ किसका, एक और कंसेप्ट में बर्डन ऑफ प्रूफ पढ़ा था अनसाउंड माइंड में, यहाँ पे बर्डन ऑफ प्रूफ किसके ऊपर होगा? However, if Haroon proves that there was no undue influence, then agreement will be valid. Story समझ आ गई इसमें? कोई प्रॉब्लम? कंसीडरेशन कम होने की वजह से तो आपको प्रॉब्लम नहीं है, तो कंसीडरेशन कम होने की वजह से आपने इस नतीजे पे नहीं पहुँचना कि अनड्यू इन्फ्लुएंस हो गया। कंसीडरेशन, इनएडिक्वेट कंसीडरेशन भी वैलिड कंसीडरेशन। प्रैक्टिकली जज इसको थोड़ा सा शक की नजर से देखता जरूर है कि कंसीडरेशन अगर कम की गई ना तो कहीं ना कहीं कोई इन्फ्लुएंस शायद हुआ हो प्रैक्टिकली, लेकिन एग्जाम में आपने इसको कंसीडर नहीं करना। और प्रैक्टिकली भी सिर्फ वो हल्का सा इसको वेट देते हैं, डिसीजन इस बेस पे नहीं करते कि कंसीडरेशन नॉर्मल प्राइस से कम है। क्यों भला? क्योंकि इनएडिक्वेट कंसीडरेशन भी वैलिड कंसीडरेशन है, किताबों में लिखा है। इस क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम? केस स्टडी क्लियर है? चलिए, ये थी हमारी सारी डिस्कशन जी। लेक्चर का ये हिस्सा यहाँ पे खत्म करते हैं। पॉज कीजिए।